अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel ZB online services. आज की वीडियो में हम prompts की हेल्प से इमेजेस क्रिएट करने वाले हैं, वो भी AI की हेल्प से, यानी कि एक AI model Merlin को यूज़ करेंगे और हम यहाँ पर सिर्फ prompts देंगे और prompts भी हम यहाँ पर GPT फोर की हेल्प से AI पर ही क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने सिंपली लिख दिया है कि मुझे एक प्रॉम्प्ट दें, image of a girl standing sadly on the seashore, the sun is about to set. इस रिलेटेड मैंने यहाँ पर लिखा है कि मुझे प्रॉम्प्ट दी जाए। अब यहाँ पर मैंने बताया आपको, पहले भी एक वीडियो बना चुकी हूँ कि Merlin पर किस तरह आपने लॉगिन करना है और GPT फोर को फ्री यूज़ करना है। आप चाहें तो उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन से जाकर देख सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर मैंने टोटल थ्री prompts यहाँ पर मैं रेडी करूँगी और उन prompts की हेल्प से हम इमेज क्रिएट करने वाले हैं। अगर आप ध्यान करें तो यहाँ पर GPT फोर की हेल्प से मैं ये prompts को क्रिएट कर रही हूँ। आप चाहें तो Merlin पर इन इमेजेस को without getting the access of GPT four आप डायरेक्ट अपनी मर्ज़ी की कोई भी प्रॉम्प्ट को करके टाइप वहाँ पर इमेज को जनरेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है इमेज क्रिएट करने में तो आप यहाँ और प्रॉम्प्ट की समझ नहीं आ रही तो आप यहाँ से प्रॉम्प्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद ये देखें GPT थ्री पॉइंट फाइव हो या कोई भी, वहाँ पर आपको जनरेट इमेज के ऑप्शन मिल जाएगी, उसमें आपने जाना है और इन prompts की हेल्प से इमेज को क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर अब देखें तो मेरे पास ये प्रॉम्प्ट है। प्रॉम्प्ट काफ़ी बड़ी हैं, इनको आप चाहें तो छोटा कर सकते हैं क्योंकि इतनी बड़ी prompts में वहाँ पर सिर्फ थाउजेंड कैरेक्टर्स की अलाउ होगी वहाँ पर कि आप थाउजेंड कैरेक्टर्स को यूज़ कर सकते हैं इमेज को क्रिएट करने में। तो यहाँ पर मैं जनरेट एन इमेज करूँगी। यहाँ से आपने टाइप सिलेक्ट कर लेनी है कि आपको किस टाइप के इमेज चाहिए, आपने जो भी प्रॉम्प्ट देनी है वो इमेज जो वहाँ पर क्रिएट हो वो किस टाइप की होनी चाहिए। अब ये देखें यहाँ पर फर्स्ट प्रॉम्प्ट को मैं कॉपी करूँगी और यहाँ पर लाकर पेस्ट कर दूँगी। आपने यहाँ पर ये देखें Merlin पर जनरेट इमेज यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है सिंपली, जैसे मैंने आपको बताया है अपनी मर्ज़ी से आपने सिलेक्ट करना है। चाहे तो डिफरेंट को आप ट्राई कर सकते हैं और अगर आपके क्रेडिट्स ख़त्म हो जाएंगे तो नेक्स्ट डे आपको फिर से क्रेडिट्स मिल जाएंगे, आप उन इमेजेस को इजीली क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से मैं अपनी मर्ज़ी की कोई भी एक को सिलेक्ट कर लूँगी कि मेरी इमेज इस टाइप की होनी चाहिए। अब ये देखें यहाँ पर ये वाली प्रॉम्प्ट है, इसको मैं कॉपी कर लूँगी और यहाँ पर लाकर हम पेस्ट कर देंगे। ये प्रॉम्प्ट काफ़ी बड़ी है, आई थिंक इसे हमें रिफ्रेश करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से वो हमें कह रहे हैं कि ये प्रॉम्प्ट बड़ी है और इसे आप छोटा कर लें। ये देखें, prompt seem to be invalid, it is either too long, more than thousand characters. तो आपने इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि आपके जो भी यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप करें वो लेस देन थाउजेंड कैरेक्टर्स होनी चाहिए।
अब ये इसलिए क्या करना है, आपने इसके लिए भी टेंशन नहीं लेनी, यहीं पर आप इसको रिफ्रेश कर सकते हैं और इसी प्रॉम्प्ट को आप छोटा कर सकते हैं। किस तरीके से, सिंपली इस प्रॉम्प्ट को आपने कॉपी कर लेना है और यहाँ पर जनरेट इमेज वाली जगह पर आपने कॉपी नहीं करना, न्यू चैट पर जाना है और रिफ्रेश द प्रॉम्प्ट मैं यहाँ पर कर दूंगी कि हमें ये वाली प्रॉम्प्ट को छोटा कर दें। अब ये देखें, यहाँ पर यही प्रॉम्प्ट मेरी विद इन फ्यू लाइंस यहाँ पर कम्प्लीटली डिस्क्राइब कर दिया इसने कि इस सारी बात में, सारी प्रॉम्प्ट में क्या बताया गया है। अब जो रिफ्रेश होकर हमारे पास आया उसको मैंने यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर लिया है और यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर दूँगी ताकि ये प्रोमिनेंट रहे कि ये वाली जो प्रॉम्प्ट है हमारी उसको मैंने रिफ्रेश कर लिया है। अब देखते हैं कि जो हमने रिफ्रेश किया है, जिस प्रॉम्प्ट को हमने छोटा कर लिया है, वो प्रॉम्प्ट वर्क कर रही है इमेज को जनरेट करने में या नहीं। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लूँगी और हमने वहाँ पर जनरेट इमेज वाली पर जाना है। उसके लिए आपने स्टार्ट न्यू चैट कर लेना है और यहाँ से देखें जनरेट इमेजेस, इसको सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ से अगेन वही बात, आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें आप चाहें कि आपकी इमेज उस टाइप की होनी चाहिए। इसको आपने बारी बारी देख लेना है और अपनी मर्ज़ी से कोई भी चूज़ कर लेनी है। यहाँ से मैं एक को सिलेक्ट कर लूँगी, सपोज़ इसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर अब जो हमने रिफ्रेश की थी प्रॉम्प्ट, वो वाली प्रॉम्प्ट को यहाँ पर मैं पेस्ट करूँगी। अ टेन ईयर ओल्ड गर्ल की जगह यहाँ पर मैं twenty two year old girl कर लेती हूँ। तो इस प्रॉम्प्ट को मैंने एंटर किया और अब रिजल्ट्स का वेट करते हैं कि यहाँ पर हमारे पास कैसा इमेज उस प्रॉम्प्ट की हेल्प से क्रिएट होती है। ये देखें, जैसे कि वहाँ पर प्रॉम्प्ट में बताया गया है उसी लिहाज से यहाँ पर इमेज क्रिएट हो चुकी है हमारे पास। ये देखें, अब एक और इसमें अच्छी बात ये है कि इस इमेज को हम इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखें, यहाँ से ये ऑप्शन आपको मिलेगी, इस पर आपने क्लिक करना है और वो इमेज ऑटोमेटिकली आपके लैपटॉप या पीसी में डाउनलोड हो जाएगी। ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, ये है हमारी लैपटॉप की वो जगह जिसका पाथ हमने सिलेक्ट किया है कि हमारी डाउनलोड्स इमेजेस वहाँ पर जाएं। तो ये हमारी एक प्रॉम्प्ट वर्क कर रही है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो ये देखें, girl stands on the beach at sunset, ये वही टाइम इमेज में दिखाया गया है। बाकी सभी आप देख लें, अपनी मर्जी का कोई भी आप प्रॉम्प्ट दे सकते हैं, डायरेक्ट लाइन भी वहाँ पर कोई भी लिख सकते हैं कि मुझे इस टाइप की इमेज चाहिए, तो वो इमेज भी आपका क्रिएट हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट टू प्रॉम्प्ट्स हैं, हमने टोटल थ्री prompts GPT four की हेल्प से यहाँ पर क्रिएट करके रखी थी। बाकी प्रॉम्प्ट्स को भी मैं रिफ्रेश कर लूँगी, इस वीडियो को थोड़ा सा स्पीड अप करूँगी ताकि आप लोगों का भी टाइम वेस्ट ना हो और हम जल्दी से बाकी की दो इमेजेस को भी क्रिएट कर लें। तो ये हमारे पास एक प्रॉम्प्ट हो गई है रिफ्रेश। अब नेक्स्ट प्रॉम्प्ट को मैं कर रही हूँ, तो ये देखें दोनों प्रॉम्प्ट्स हमारे पास रिफ्रेश होकर आ चुकी हैं। अब इन दोनों प्रॉम्प्ट्स की हेल्प से हम इमेज को क्रिएट करेंगे।
अगेन आपने मर्लिन पर जाना है और ये जो न्यू prompts रिफ्रेश हमने की थी उसी तरीके से जनरेट इमेजेस करना है। यहाँ से अपनी मर्ज़ी की कोई भी टाइप सिलेक्ट करनी है कि किस टाइप का आपकी इमेज वहाँ पर क्रिएट होनी चाहिए। मर्लिन एक AI model है जिस पर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है कि किस तरीके से आप इस पर लॉगिन करेंगे, GPT फोर की फ्री एक्सेस लेंगे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में भी मैं उसको वीडियो को ऐड कर दूंगी। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप इजीली वहां पर जाकर लॉगिन हो सकते हैं। अब ये देखिए नेक्स्ट प्रॉम्प्ट के लिए भी हमारे पास इमेज क्रिएट हो चुका है। जिस तरीके की मैंने वहाँ पर प्रॉम्प्ट दी है उसी तरीके का हमारे पास इमेज वहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। अब ये देखें इस तरीके से भी आप इस इमेज को देख सकते हैं और चाहें तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब हम अपनी थर्ड एंड लास्ट प्रॉम्प्ट को यहाँ पर टाइप करके देखते हैं कि हमारे पास उसका इमेज किस तरीके से क्रिएट होगा। अब यहाँ से कोई और हम टाइप सिलेक्ट कर लेते हैं और हमारे पास क्रेडिट्स भी थ्री क्रेडिट्स रह गए हैं। तो जब ये क्रेडिट्स ख़त्म होंगे तो आपको नेक्स्ट डे खुद ब खुद क्रेडिट्स मिल जाएंगे। आप अगेन यही काम कर सकते हैं, दोबारा से इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं या फिर कोई और काम जो आपको मर्लिन पर करना है वो इजीली कर सकते हैं। अब यहाँ से कोई और टाइप में सिलेक्ट कर लूँगी और यहाँ पर जो हमारी थर्ड प्रॉम्प्ट थी जिसे हमने रिफ्रेश किया था मैं यहाँ पर उसे पेस्ट करूँगी और ये देखें ये हमारी थर्ड प्रॉम्प्ट के लिए भी इमेज यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। इस तरीके से आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी प्रॉम्प्ट यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने GPT फोर या GPT थ्री की हेल्प से वो प्रॉम्प्ट लिखी हो। अगर आप खुद से कोई प्रॉम्प्ट लिख सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ आपको उस प्रॉम्प्ट को टाइप करना है, एंटर प्रेस करना है और वो इमेज आपके पास जनरेट होकर आ जाएगी। अब ये देखें हमारे पास क्रेडिट्स ख़त्म हो चुके हैं। अगर आपने ये देखना है कि नेक्स्ट क्रेडिट्स आपको कब मिलेंगे तो यहाँ से ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। उसी प्रॉम्प्ट को मैं अगेन यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दूँगी। हमारे पास क्रेडिट्स नहीं है तो इमेज क्रिएट नहीं होगा, लेकिन वो बता देंगे। देखें अब यहाँ पर या तो आपको प्रीमियम वर्जन यूज़ करना पड़ेगा या फिर एक और अच्छी बात है जो यहाँ पर लिखी है और कम बैक टुमारो, यानी कि आप नेक्स्ट डे आकर यहाँ पर फिर से अपना काम कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर इमेज क्रिएट करने में भी ऑप्शंस हैं, आप जितनी इमेजेस चाहें यहाँ से ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि उस प्रॉम्प्ट से आपको इस टाइप की हेल्प मिल सकती है। और इसके अलावा ये देखें सिक्सटीन रेशियो नाइन यहाँ पर सिलेक्ट किया है, आप अपनी मर्ज़ी से रेशियो सिलेक्ट कर सकते हैं और उसी रेशियो में आपको यहाँ पर इमेज जनरेट होकर मिल जाएगी। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। आपको मर्लिन का एक्सपीरियंस कैसा लगा है, अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।